वेलकम बैक आज हम बात करना है फ्रीक्वेंसी की और यह फॉर्मूला एकसल में है फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी से हम एक रेंज के बीच में कितनी वार नंबर आया है उसको काउंट करते हैं यह काउंट का एक टर्म है जैसे पचास से सो के बीच में इस डेटा में कितनी व वह count करेंगे frequencies तो चलिए देखते हैं कैसे होगा यहां पे आपको simply frequency का formula डालना है हम argument को देखने के लिए magnifier ले लेते हैं और यहां पे इस magnifier का इस्तिमाल करेंगे पर ईख्वल टू फ्रिक्वेंशी और फ्रिक्वेंशी में जो आपका आर्genय안 है वह ह audio में तोबिंट जो है वह कि ये पूरा है इस पूरा डेटा को लेंगे इसना के पर क्रिक कर दो दबाएंगे तो ये पूरा डेटा ऊपको chose कर कर सेब्सान दुख़ेगा कि यहां देखिएगा कि कंट्रोल प्लस ए यहां नहीं लिए फार है हमको सेलेक्ट करना होगा कंट्रोल शिफ्ट है रो राइट हारेंगे और डाउन तो पूरा डेटा सेलेक्ट होगा इसमें जो एक चार डेटा आ गया है एवन इसको डिलीट कर देते दे तो यह पूरा डेटा एरे है मेरा उसके बात कॉमा देंगे भी यृण बिंगा एरे तो जो बेस है जिस बेस से हम जानने वाले हएं वो बेस देंगे तो बेस मेरा यह है बीनेरे आप इसको जोम करके देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि जो हमारा बीनेरे है वो यह आर्गिमेंट बुलाएं तो बीनेरे मेरा यह है इसको हम लेंगे पूरा यहां तक है उसके बाद प्रैकिट बन करेंगे और इंटर मारेंगे तो आप देखते हैं कि यहां पर जो रिजल्ट है वो बारा गया है और इसी को हम जब ड्रैक करेंगे तो इसमें जो हमने डेटा दिया है वो रिलेटिव है और इसको जब ड्रैक करेंगे तो यह काम नहीं करेंगा कि यह जल्ट कुछ गलत दिया है जो आपको यह एड़र का मैसेज आ रहा है तो हम इसको एड़िट करेंगे कि सबसे पहले सेलेक्ट कर लेंगे पूरे को और एक को इड़िट करेंगे और इसमें कंट्रोल सिफ्ट इंटर मारेंगे एरे बनाएंगे तो यह रिजल्ट सही सही हमको बना के दिखाएगा और यह एक्जैक्ट रिजल्ट बनाया है यह 12 है यह 11 है तो इन दोनों के बीच की जो दूरी है वह 12 है आप इसमें देख सकते हैं इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे की कंडिशनल में जाके हों टैप से कंडिशनल फार्मेटिंग है इसमें जाके और यहां से बिट बिन हाइलाइट कर सकते हैं कि जो पचास से लेकर और सौ तक का जो कितना डेटा है कि यहां पर है जीरो से लेस देन पचास यहां पर लेस देन पचास देखना होगा कंडिशन यहां से लेस देन पचास और ओक करेंगे तो यह हाइलाइट कितना करता है बिट्विन कंडिशन ही काम करता है पचास से लेकर एक सो तक हंडेड कर सारी हमने क्या किया एक डीटा श्लेक्ट नहीं किया था इसलिए युद बाला भी नहीं काम किया इस डेटा को सलेक्ट कर लेते हैं और फिर देखते हैं लेस देन पचास करके हैं कर देशनल हाईलाइट लेस देन पचास तो यहां पे जो डेटा है वो कितना है तो पांच यहां दिख रहा है आपको 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 तो यह 12 जो डेटा है वो यह है पचास से कम अब 100 से जो कम है वो 11 डेटा है 50 तक 500 से जो कम है वो 19 डेटा है तो ऐसे करके यह data है frequency count का देता है next हमारा percentage है तो हम percentage कैसे निकालेंगे कि यह जो है पूरा 100% data में 12 जो data है इसका कितना percentage से दारी है में तो इक्वल टू फ्रिक्वेंसी से ही निकलेगा यह भी फ्रिक्वेंसी में डेटा आपको लेना है यह पूरा नेक्स्ट कॉमा देंगे और जो बीन है बीन है रहे वह यह बताएंगे बेस ब्रैकेट आफ करेंगे और इसको डिवाइड कर देंगे काउंट से काउंट ब्रैकेट अन करके और काउंट में भी आप यही डेटा जो अरए है इसी को लेंगे और ब्रैक्ट आफ करके इंटर मारेंगे तो ये आपको परसेंटेज एक का दिखाएगा सब का चाहिए हमको तो ऐसा ड्राइक करेंगे सब में और इसको इडिट करके हम कंट्रूल से इंटर मारेंगे यह परसेंटेश सब के लिए आ गया है इसको किसका कितना हिस्सेदारी है और इसको यहां से थुरब बढ़ाते हैं तो यह एक्जेक्ट बताएगा किसका कितना हिस्सेदारी है नेक्स्ट हमने इसमें देखा फ्रिक्वेंसी और इसमें परसेंटेज वाला देखा तो दो कंडिशन देखा नेक्स्ट कंडिशन जो फ्रिक्वेंसी का है वो यह है विदाउट फ्रिक्वेंसी भी हम निकाल सकते हैं लेकिन उसमें कंडिशन आपको दो रखके चलना होगा तो जब हम दो कंडिक्षन को लेकर चलेंगे तो बिना फ्रीकेंसिके भी निकाल सकते हैं ऐसा वाला तो आप पर ऐसा निकालने के एसे श्वयंड दिया हुं ग्रेड दिया हुआ है इसको बिडावट के निकाल के दिखाते हैं आपको इकवल टू इसमें यह इसमें ग्रेट को लेंगे जो इसमें ग्रेट दिया हुआ हुआ है यह हमने कुछ 50 इस डिया है और उसका कुछ ग्रेट दिया है नेक्स्ट कॉमा देंगे और इसके अंदर इन्वर्टिट कॉमा में गेटर दैन या इक्वल टू फिर इन्वर्टिट कॉमा में कि हैंड का साइन देंगे और उसके बाद जो डेटा है वो यह मिनिमम देंगे कॉमा देंगे फिर से रेंज देंगे कीटरिया नमर्टू का तो यह कीटरिया रेंज जो है वो तू मेरा यह है और फिर हम देंगे यहां पामश प्रिर्वकर कॉमा लेस दन इक होल टू मिनटिट कॉमा एंड का साइन यहां पे देंगे माक्सिमूम बाला और यहां से ब्रेकिट अफ करेंगे और इंटर बारेंगे तो यह को रिजम्ट देगा अब इसमें जो यह गलत दिखा रहा है तो ग्रेट को आप इसमें स्टॉप का दीजिए यह रिजल्ट सही आएगा यह जो ग्रेड है इसको इस्टॉप का दीजिए लॉग करके और रिजल्ट पाईए इसको हम ड्रेक का देते हैं तो एक्जेक्ट रिजल्ट जो है वो सही आएगा नब्बे और सौ के जो बीच में है वो तीन डेटा है हम यहां से देख सकते हैं इसको पूरा सेलेक्ट करके और किसी बीच वाले को चेक करते हैं क्योंकि फर्स्ट वाला तो सही आता ही है तो यह जो तेरा है इक सट एक यावन से उन्हासी तक में तेरा है उसको देख लेते हैं तो इसको सेलेक्ट करके हो में जाएंगे कंडिशनल फॉर्मेटिंग में हाइलाइट में जाके बीट्वीन करेंगे और यहां से फिप्टी वन देंगे फर्स्ट वाले में और सेकेंड में सेवेंटी ना पांच छे, साथ, हाट, नौ, दस, ग्यारा यहां से एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हाट, 9, 10, 11, 12, 13 तो जो 51 से 79 तक था वो 13 टेटा था वह आपको यहां दिखाई देने लगा है मतलब यह सही है इसका जो फॉर्मूला है इसको आप देख सकते हैं यहां पर कॉपी करके हम बहार रखते हैं जिसको वीडियो को रोक के आप इसको देख पाईएगा कि फॉर्मूला इसमें क्या है हाँ है नेक्स्ट जो है फसेंटेज तो जैसे हमने यहां पर मचल निकाला है फ्रिक्वेंची से यहां विडाउट फ्रिक्वेंची से परसेंटेज निकालेंगे इक्वल टू इसको लेंगे और इसको लोग करेंगे प्रेकेट आफ करेंगे इंटर मारेंगे तो यह चेपर सेंट है यहां उसको द्मॉप करके दिखाई देगा इसको देख सकते आप सम करकिर यहां अंडिट पर्सेंट है देखेए और इसमें भी आप देख सकते हैं 200 परसेंट दिखाई देगा इसका जो फर्मूला है इसको हम बाहर निकाल देते हैं कि अज़िए और इसमें जो फर्मूला था इसको अगर आप देखते हैं कि वह फर्मूला इसका जो है वह यह है और इसका जो फर्मूला है वह यह है कि अगर आप कि अगर आप कि अगर यहां पर देख सकते हैं अगर विडियो में दिखाई नहीं देरा आपको तो वीडियो का क्वालिटी बदलेंगे सेटिंग पर यहां पर एक सेटिंग बटन होगा वीडियो में और वहां से quality बदलेंगे तो आपको यह सब clear दिखाई देगा इसमें जो है यह array है इसमें मतलब एक जब control shift इंटर मारेंगे तो एक bracket आगे से और एक पीछे से आपको लगा हुआ दिखाई देगा आपके formula में कुछ इस परकास है ऐसा नेक्स्ट जो आज का मेरा तिसरा पॉइंट है तिसरा frequency कैसे निकाल सकते हैं तो उसके लिए एक एक्सल में add-in feature होता है उस add-in feature कौन करना होगा जैसे वो add-in feature on करेंगे तो हमको यहां data में data analysis करके एक option आएगा वह आपको file में option में add-in में जाके और यहां पर जो excel add-in है इसको go करेंगे और यहां से आपको जो option है वो दिखाई देगा analysis tool pack analysis tool pack को लेंगे और ok करेंगे इसको जब आप ok करते हैं तो आपको data में data analysis करके एक option आता है तो data analysis यह option लेना है आपको और उसके बाद यहां पर आप हिस्टोग्राम जो हिस्टोग्राम करके एक option होगा उसको लेंगे ok और यहां से आप लेंगे input range तो input जो range है वो हमारा यह यह data है और उसके बाद आप लेंगे बीन रेंज तो बीन वाला जो है मेरा वो यह है उसके बाद यहां से output पर क्लिक करेंगे और output जो result आपको चाहिए वो यहां पर क्लिक करके आप जो result चाहते हैं वो यहां चाहते हैं ok करेंगे तो यह हमको result देगा देखो बीन जो हमने बना रखा था वह बिन बना के दिया है साथ में frequency निकाल के दिया है आपको कि क्या frequency होना चाहिए यह क्या exact मेरा ऐसा है तो आप देखेंगे कि exam exact हुआ ही है जो tool pack हमको निकाल के दिया है data analysis से और एक histogram का चार्ट भी बना के आपको यह वाला टूल देता है तो हम इसमें देखते हैं सुरी हमने उसमें चार्ट का option क्लिक नहीं किया था इसलिए वह चार्ट बना के नहीं दिया है हम चाहते तो चार्ट भी ले सकते थे देखिए दुबारा से हम निकालते हैं इसको इसको यहां से delete कर देते हैं हो मैं हो मिकले घागे किलियर आरह उड करेंगे यह इंपुटर रिंज है ही मेरा बना के है यह आउट पुट हम चाहते जहां पर है वहां है और यहां से चार्ट आउटपुट पर क्लिक कर देंगे तो चार्ट भी निकाल के हमको देगा और देखिए तो यहां पर वही बिन है वही फ्रीक्वेंसी है और एक हिस्ट्रोग्राम का चार्ट भी बना के दिया है तो आज की इस वीडियो में हमने तीन कंडिशन से समझा कि कैसे निकालते हैं तैंक यू फूर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो के साथ